स्त्रियों के अंगों का पूर्ण विकास ना होना। छोटी छोटी बच्चियां जैसे ही जवानी की तरफ बढ़ने लगती हैं तो कई बार उनके शरीर के अंग पूरी तरह से विकसित नहीं हो पाते, जिस वजह से उनकी सुंदरता भी कम लगती है और कल को बच्चे भी पैदा करने हैं और बॉडी की पूरी ओवरऑल ग्रोथ नहीं होगी तो उनकी जो खूबसूरती है उसको भी दाग लगता है और उनकी जो पर्सनैलिटी है वो भी नहीं निखर पाती और शरीर का पूरा विकास नहीं हो पाता। तो आज मैं आपको उसके लिए एक बहुत बढ़िया नुस्खा देने जा रहा हूँ। अगर आप इसे करेंगे तो बच्चियों का विकास पूरी तरह से होने लग जाएगा। उनके जो अंगों का विकास नहीं हो पा रहा, स्तन नहीं बढ़ रहे या शरीर जो पूरी तरह से फल फूल नहीं रहा, पनप नहीं रहा, वो पनपने लग जाएगा। आप किसी भी आयुर्वेदिक की दुकान पर जाकर किसी भी अच्छी कंपनी का शतावरी चूर्ण ले आएं। शतावरी चूर्ण एक गिलास गर्म दूध लें, जब वो गुनगुना हो जाए उसमें एक चम्मच शतावरी चूर्ण मिलाएं और उसमें दो या तीन चम्मच गुड़ मिला दें। दोनों को अच्छे से मिला के सुबह शाम पिलाना शुरू कर दें। रोज इसे करना है, लगातार तीन चार महीने पाँच महीने इसे कर सकते हैं। आप इसे करेंगे, आप हैरान हो जाएंगे कि जो बच्चों का विकास नहीं हो पा रहा, जो बच्चियां पनप नहीं पा रही, जो उनके अंग नहीं पनप पा रहे, वो पनपने लग जाएंगे और उनका विकास होना शुरू हो जाएगा। आप मेरे कहने से इसको करके देखो, आप कहोगे स्वामी जी कमाल हो गया, इसने इतना अच्छा फायदा किया कि हम खुद देखकर हैरान हो गए।